साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में आयोजित एक रैली को संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने परिवारवाद पर जमकर निशाना साधा है। वह यहां पर बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि परिवारवाद एक राजनीतिक समस्या नहीं है, बल्कि हमारे देश के लोकतंत्र और युवाओं की सबसे बड़ी दुश्मन है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने परिवारवाद को लेकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है परिवार परिवारवाद से भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। तो तमाम चीजों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निशाना साधा है। तो परिवारवाद को लेकर निशाना साधा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। उन्होंने कहा है कि सपने को चलता है परिवारवाद, परिवारवाद से भ्रष्टाचार बढ़ता है और तेलंगाना का विकास हो रहा है, ये उन्होंने कहा है। तो परिवारवाद को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षी पार्टियों पर जमकर निशाना साधा है। अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज हैदराबाद में पहुंचे और बीजेपी कार्यकर्ताओं को इस दौरान उन्होंने संबोधित किया है और जमकर परिवारवाद पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है सपने को चलता है परिवारवाद। पीएम ने परिवारवाद को लेकर जमकर निशाना साधा है। इस दौरान उन्होंने परिवारवाद को लेकर निशाना साधा, साथ ही कहा है परिवारवाद वादी पार्टियों से देश में भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। तो परिवारवादी पार्टी देश के युवाओं की दुश्मन है, ये भी उन्होंने कहा है। इस दौरान तमाम चीजों को लेकर निशाना साधते हुए प्रधानमंत्री दिखाई दिए हैं। वो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में आयोजित एक रैली में पहुंचे और इस दौरान उन्होंने परिवारवाद को लेकर जमकर हमला बोला है। यहां पर बीजेपी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कहा है कि परिवारवाद एक राजनीतिक समस्या नहीं बल्कि हमारे देश के लोकतंत्र और युवाओं की सबसे बड़ी दुश्मन है।